5 trillion economy का सपना देखने वाले देश में सडकों पर वने गढ़ों से हर साल लाखों लोगों की जान चली जाती है सरकार कस पर कोई ध्यान नहीं है तंग आकर लोग खुद ही उपाई ढून रहे है पंजाब ट्रेफिक पुलिस के गुरवक्ष सिंग ने भी खुद ही ये जिम्मेदारी ले ली है ये काम वो कैसे कर रहे हैं देखे ये रिपोर भारत को विश्वगुरू बनाने का सपना देखना बुरा नहीं है 5 trillion economy बनाने का सपना बुरा नहीं है चंद्रियान उडाना सरहनी काम है लेकिन सडकों के गड़ों को भरना सबसे ज्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसे आम लोगों और वेकसूर लोगों की जान जाती है ट्रेफिक पुलिस का ये जवान पंजाब के भटिंडा का है जो लोगों को ट्रेफिक नियमों का पालन करवाने के साथ लोगों की जान भी बचाने की कोशिश कर रहा है दर असल गुर्बक्ष सिंग सडकों पर बने गड़ों को अपने एक साती की मदद से भरने का काम कर रहे हैं ताकि सडक हासों को कम किया जा सके इसके लिए वो interlocking tiles और मित्टी अपनी गाड़ी में रखते हैं और जहां उन्हें सड़क पर गढधा दिखता है वो उसे भर देते हैं इसके लिए वो किसी से मदद भी नहीं लेते भारत में हर साल करीब देड़ लाग लोग सड़क हासों में अपनी जान गवाते हैं और ऐसे में गुर्बक्ष सिंग की ये कोशिश काबले तारीफ है उनकी इस कोशिश से पंजाब पुलिस को भी उन पर नास है पंजाब पुलिस ने अपनी सोशल साइट पर भी गुर्बक्ष केस कारणामे की सरहाना की है लेकिन सरकार कब जागेगी ये काम सरकार का है ना कि आम आदमी से भरपूर टैक्स वसूल करने के बावजूद सरकों के लिए उपर से टोल टैक्स लेने के बावजूद वो ऐसी सरकें देने में नाकाम हैं जिसमें गढ़े ना हो रुमाना अलवी गो न्यूज